अगर आप बारत ये मर्द हैं तो हो शकता है कि 30 की उम्र के बाद आपका हैरफॉल होना शुरू हो गया है और ये आपके सेल्फ कॉंपिडेंस को कम करता है अगर ये हेरफॉल जेनेटिक है तो कोई भी तेल या शेंपू इसे रोक नहीं शकता और आपकी हालत यहां से लेकर यहां तक हो शकती है क्या आपको इसका पर्मेनेंट सोल्यूसन चाहिए और वो भी हमारे शहर मोर्भी में तेन वेलकम टुस पर्स स्कीन एंड कोस्पाटिक क्लिनिक चहां डॉक्टर जैस सेनारिया और उसकी एक्सपोर्ट टीम लेकर आ गये है आपके लिए एडवांस टेक्नोलोजी के साथ है है रांस्प्लांट सर्जरी है हैề है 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 मेरी तरह आपके दिमाग में भी साववालात होंगे तो चलिए जानते है एकस्साइब ड क्रेंस र Saxear के पसiendo क्या होती है Мोटी जैसी एक शिर इक टेक्नोलोजी है जिसमें बंड और यैसे ग्राप निकालके च्पय हैर नहीं है हे वहाँ पर इंप्लांट करते हैं किया ये सरजरी प्एनफुल है नहीं ये सरजरी बिल्कुल पईनलेस है क्या इस सरजरी के कुछ साइड एफेक्स है अगर आप वालीफड एक्सपर्ट डर्मेत्र लॉगिस्ट या प्लाष्टिक से पासिะ से करवाते है तो कोई साइड इफ्यक्त नहीं आयेगी रिवाइब यूर लुक विद नेच्रेल हैर